आज मैं औषधीय गुणों वाला Tutguna ki sabji ki recipe लेके आ गई हूँ। हमारे बस्तर में इसे इसी नाम से जानते हैं और ये इस तरीके से दिखती है। आप लोगों की तरफ भी मिलती होगी तो इसकी आप सब्ज़ी ज़रूर बनाइए, क्योंकि ये औषधीय गुणों वाले हैं और इसका फ़ायदा आप गूगल में सर्च मार के देख सकते हो। यहाँ पर मैं आज दही में बना रही हूँ, तो दही को फेंट ली हूँ, उसमें हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, डेढ़ चम्मच बेसन डाल के बढ़िया से इसे फेंट लेंगी। तो एकदम अच्छे से इसे फेंट लेना है। चलिए ये हो गया है। यहाँ पे मसूर दाल ले ली हूँ, आप साबुत वाला भी ले सकते हो, छिलका वाला मतलब कि। और टूटगुना को उबाल लेना है बढ़िया से, क्योंकि इसमें कांटा होता है ना, तो आप उबालेंगे ना तो फिर कांटा को आसानी से हटा सकते हैं। और इसका बीज जो होता है ना, उसे भी आप हटा दीजिए, क्योंकि उसका स्वाद जो है थोड़ा कड़वा टाइप का होता है। ये सब चीज़ें मैंने ले ली है, साथ ही मसूर दाल भी ले ली हूँ। और यहाँ पर देखिए इसमें जो बीज होता है ना, वो थोड़ा सा कस्सा टाइप का रहता है, तो उसे निकाल देना है। तो इस तरीके से मैं देखिए तैयार कर लूँगी। और जो ये पका वाला है ना, उसका भी आप आराम से सब्ज़ी बना सकते हो, इसे फेंकने का ज़रूरत नहीं है। चलिए सब में से मैंने इस तरीके से बीज को हटा लिया है। और कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तेल को बढ़िया से गर्म होने के बाद सरसों का दाना, सूखी मिर्ची, जीरा और प्याज, हरी मिर्ची, ये सारी चीज़ें डाल देंगे। साथ ही यहाँ पर मीठा नीम की पत्ती भी डाल दी हूँ और इन सब चीज़ों को अच्छे से हमको फ्राई कर लेना है। और मीठा नीम से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। और यहाँ पर अदरक और लहसुन को मैंने थोड़ा कूट लिया था, उसे भी डाल दी हूँ। चलिए इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मस्त से फ्राई कर लेंगे। साथ ही यहाँ टमाटर को मैंने पेस्ट बनाकर डाला है, आप चाहे तो ऐसे भी काट के डाल सकते हो। उसके साथ ही यहाँ पर हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और नमक डाल दी हूँ। और इसे अच्छे से हमको पका लेना है, इसका कच्चापन दूर हो जाए उतना इसको पका लेना है। चलिए ये सारी चीज़ें हो गई है। अब यहाँ पर मैं Tutguna जो उबाल के रखी थी और मसूर दाल दोनों को डाल दी हूँ। और आज इसे मैं दही में बना रही हूँ और इसकी एक और रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप उसे भी देख सकते हो। तो यहाँ पे इसे अच्छे से फ्राई करने के बाद फेंटी हुई दही को डाल देंगे और दही को अच्छे से फेंट कर ही डालिएगा, नहीं तो फट जाता है दही कई बार। तो चलिए अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसे पकने देते हैं। और ये देखिए, तो आप चाहे तो इसमें थोड़ा पानी और मिक्स कर सकते हैं यदि ज़्यादा गाढ़ा नहीं खाना चाहते हैं तो। और इसकी सब्ज़ी खाना ही चाहिए, कफ पित्त को दूर करता है, यह औषधीय गुणों वाला है। यहाँ पर मेरी सब्ज़ी देखिए अच्छे से पक गई है। हरा धनिया भी काट के रखी हूँ, चलिए उसे भी डाल देती हूँ। और ये बिल्कुल तैयार है, औषधीय गुणों वाला है। आप लोगों को मिलती है तो आप लोग भी ज़रूर से बनाइए। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर ज़रूर करना।